नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में जानबूझकर वन पट्टा आवेदनों को रद्द करने पर होगी कार्रवाई। झारखंड के Cm champai Soren ने कहा है कि अबुआ वीर अबुआ दिसोम अभियान को अधिकारी हल्के में नहीं ले, वन पट्टा के आवेदनों को जानबूझकर रद्द नहीं करे। वन पट्टा के लिए प्राप्त आवेदनों को जानबूझकर रद्द करने पर राज्य सरकार उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई करेगी। मजबूत इच्छा शक्ति से अपने दायित्वों का निर्वहन करे। वन अधिकार अधिनियम को सरल और पारदर्शी बनाकर झारखंड के वन क्षेत्र में रहने वाले आदिवासी मूलवासी सहित सभी वर्ग समुदाय के लोगों को ग्राम सभा के निर्णय के अनुसार सम्मान के साथ वन पट्टा दे। वे रांची के एटीआई सभागार में आयोजित कार्यशाला में अफसरों को संबोधित कर रहे थे। बता दें, मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने श्री कृष्ण लोक प्रशासन संस्थान के सभागार में आयोजित विषय पर आयोजित कार्यशाला में कहा है कि झारखंड के वन क्षेत्र में रहने वाले आदिवासी मूलवासी समेत सभी वर्ग समुदाय के लोगों को वन अधिकार अधिनियम के तहत उन्हें उनका हक अधिकार प्रदान करना राज्य सरकार की सर्वोच्च प्राथमिकताओं में से एक है। अबुआ वीर अबुआ दिसोम अभियान को लेकर आयोजित कार्यशाला झारखंड के लिए ऐतिहासिक और मील का पत्थर साबित होगा। कार्यशाला में उपस्थित अधिकारियों को संबोधित करते हुए Cm champai Soren ने कहा कि वन अधिकार अधिनियम को सरल और पारदर्शी बनाकर झारखंड के वन क्षेत्र में रहने वाले आदिवासी मूलवासी सहित सभी वर्ग समुदाय के लोगों को ग्राम सभा के निर्णय के अनुसार सम्मान के साथ वन पट्टा प्रदान करे। झारखंड में 26 को भारी बारिश का अलर्ट। मौसम वैज्ञानिक के मुताबिक बुधवार को झारखंड के संताल परगना के देवघर, दुमका, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ और साहेबगंज के अलावा धनबाद एवं गिरिडीह जिले में कहीं-कहीं भारी बारिश हो सकती है। इसके अलावा पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां एवं सिमडेगा जिले के भी कुछ जगहों पर भारी वर्षा होने का अनुमान है। वहीं इसके बाद 27 और 28 जून को भी झारखंड में कहीं-कहीं तेज हवाओं के साथ वज्रपात एवं वर्षा होने की संभावना है। मौसम वैज्ञानिक के मुताबिक अगले पाँच दिन तक झारखंड में अधिकतम तापमान में किसी बड़े बदलाव की संभावना नहीं है। 25 जून को कहीं-कहीं गरज के साथ 30 से 40 किलोमीटर की रफ्तार से हवाएं चलेंगी। कुछ जगहों पर वज्रपात भी हो सकता है। लातेहार पुलिस ने टीएसपीसी के सात उग्रवादियों को किया अरेस्ट। झारखंड की लातेहार पुलिस ने नक्सलियों के खिलाफ बड़ी उपलब्धि हासिल की है। नक्सली संगठन तृतीय सम्मेलन प्रस्तुति कमेटी टीएसपीसी के सात उग्रवादियों को हथियार के साथ गिरफ्तार कर लिया है। लातेहार पुलिस ने सोमवार को उन्हें जेल भेज दिया है। पुलिस अधीक्षक अंजनी अंजन ने अपने कार्यालय में आयोजित प्रेस वार्ता में यह जानकारी दी है। लातेहार एसपी ने बताया कि गिरफ्तार उग्रवादियों में दीपक उरांव, इस्लाम अंसारी उर्फ रवि, रुपेश कुमार, सुजीत कुमार उर्फ सुजू, रितेश कुमार रवि, संजय भुइयां व अजय सिंह शामिल हैं। सभी की गिरफ्तारी सदर थाना क्षेत्र के ईचाबार गांव से रविवार को हुई है। गिरफ्तार उग्रवादियों के पास से दो लोडेड देसी रिवॉल्वर, एक लोडेड देसी कट्टा, 315 बोर की चार गोलियां और चार मोबाइल, पाँच हजार रुपये कैश, एटीएम के तीन पर्चे व तीन मोटरसाइकिल समेत अन्य सामान भी बरामद किए गए हैं।
Jharkhand में 5 सितंबर तक छब्बीस हजार शिक्षकों की होगी नियुक्ति। Jharkhand के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने सोमवार को Jharkhand मंत्रालय में स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की समीक्षा की। उन्होंने अधिकारियों से कहा है कि शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया में तेजी लाए। पाँच सितंबर तक छब्बीस हजार शिक्षकों की बहाली प्रक्रिया पूरी करने का निर्देश दिया है। उन्होंने कहा है कि प्रारंभिक विद्यालयों में समृद्ध जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषाओं की पढ़ाई जल्द शुरू कराए। मुख्यमंत्री उत्कृष्ट विद्यालयों की संख्या बढ़ाने के लिए कार्ययोजना में तेजी लाने का भी निर्देश दिया है। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने निर्देश दिया है कि 15 अगस्त 2024 तक इंटरमीडिएट स्तरीय प्रशिक्षित सहायक आचार्य के ग्यारह हज़ार पदों पर नियुक्ति एवं स्नातक स्तरीय प्रशिक्षित सहायक आचार्य के पंद्रह हज़ार पदों की बहाली 5 सितंबर 2024 तक हर हाल में करा ले। शिक्षकों के खाली पदों को भरने के लिए राज्य सरकार प्रतिबद्ध है। हमारी सरकार ने शिक्षक बहाली का जो लक्ष्य रखा है, उसी अनुरूप कार्य प्रगति में तेजी लाते हुए लक्ष्य को हासिल करे। श्रावणी मेले में श्रद्धालुओं को मिलेगी पर्याप्त सुरक्षा। राज्य के पाँच जिलों में बतौर एसपी सेवा दे चुके और गवर्नर के एडीसी रहे वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी जी क्रांति कुमार संताल परगना प्रमंडल के आईजी का कामकाज संभाल लिया है। दुमका स्थित कार्यालय में पत्रकारों से बातचीत करते हुए उन्होंने बताया है कि उनकी प्राथमिकता प्रमंडल में बेहतर पुलिसिंग और मजबूत सुरक्षा व्यवस्था की होगी। इसके लिए सबसे पहले क्षेत्र के डीआईजी व सभी छह जिलों के एसपी के साथ बैठक कर वर्तमान स्थिति से अवगत होंगे। उस अनुरूप आगे की योजना पर काम होगा। आईजी ने कहा है कि 21 जुलाई से जो श्रावणी मेला शुरू हो रहा है, उसमें देश विदेश से लाखों श्रद्धालु देवघर की बासुकीनाथ पहुंचते हैं। ऐसे में वहां की सुरक्षा व्यवस्था काफ़ी सुदृढ़ होगी। पहले जैसे सुरक्षा व्यवस्था को अपनाया गया था, उसे बरकरार रखा जाएगा। अगर पूर्व में कोई कमी रही हो तो उसे भी दूर किया जाएगा। Jharkhand डीजीपी अजय कुमार ने की बैठक। Jharkhand पुलिस मुख्यालय में डीजीपी अजय कुमार सिंह ने सोमवार को सभी जिलों के SSP, SP range DIG, zonal IG के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के साथ बैठक की। उन्होंने हाई कोर्ट, सिविल कोर्ट परिसर के न्यायाधीशों के आवास आदि की सुरक्षा को लेकर अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश भी जारी किया है। डीजीपी ने सभी एसएसपी, एसपी को आदेश दिया है कि न्यायिक पदाधिकारियों, कर्मचारियों के न्यायालय परिसर में उपस्थित रहने तक सभी सुरक्षा कर्मियों को सुरक्षा में तैनाती सुनिश्चित कराएं। हाई कोर्ट में हो रहे आगंतुक निगरानी प्रणाली को अन्य जिलों में भी लागू किए जाने के लिए जैप आईटी से समन्वय स्थापित करें। सभी न्यायालय परिसर के प्रवेश व निकास द्वार पर पदाधिकारी के साथ सशस्त्र बल की प्रतिनियुक्ति करने, सुरक्षा व्यवस्था सुदृढ़ करने के लिए सभी न्यायालयों में सीसीटीवी कैमरे लगवाने का भी आदेश दिया गया है। कांग्रेस कोटे से इरफान अंसारी का मंत्री बनना लगभग तय। कांग्रेस कोटे से अगले मंत्री के तौर पर जामताड़ा विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी का नाम लगभग तय होता दिख रहा है। हालाँकि राजनीतिक गलियारों में दीपिका पांडे सिंह का भी नाम तेजी से चल रहा है। सूत्रों के अनुसार जिन नेताओं का नाम मंत्री के लिए उभर कर सामने आ रहा है, उन्हीं में से किसी एक के नाम पर मुहर लगाई जाएगी। कांग्रेस में और कोई नाम सामने नहीं है। इसी बीच चर्चा यह भी है कि ग्रामीण विकास विभाग Jharkhand मुक्ति मोर्चा अपने पास रखेगा।
इसके बदले कांग्रेस को कोई अन्य विभाग भी दिया जा सकता है। सोमवार को विधानसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस की समीक्षा बैठक के क्रम में मंत्री के नाम पर चर्चा हुई है। नई दिल्ली जाने के पूर्व प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने दावा किया था कि वहां से मंत्री के नाम निर्णय हो जाएगा। इसी क्रम में डॉक्टर इरफान अंसारी और दीपिका पांडे सिंह का नाम सामने आया है। मुख्यमंत्री के आदेश के बाद म्यूटेशन प्रक्रिया में आई तेजी। राज्य के मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने म्यूटेशन से संबंधित मामले को गंभीरतापूर्वक लिया है। राज्य के सभी अंचल कार्यालय के सीओ को निर्देश दिए हैं कि म्यूटेशन से संबंधित केस को ससमय निष्पादन करें। इसके लिए जिले के वरीय अधिकारियों की कमेटी लंबित मामलों की जांच करेगी। जिस अंचल में लंबित अधिक रहेंगे उसके कारण की जांच करेगी। साथ ही आवेदन खारिज होने के कारणों की भी जांच की जाएगी। अंचलाधिकारियों को आवेदन खारिज होने के कारणों का उल्लेख करना जरूरी होगा। खूंटी जिले में म्यूटेशन के नौ सौ चौहत्तर मामले अब भी लंबित है। जिले में म्यूटेशन से संबंधित जिला स्तरीय बैठक दो बार आयोजित की जा चुकी है। उन्होंने बताया है कि जून महीने में जिले के सभी अंचल कार्यालयों के कुल तीन सौ पाँच म्यूटेशन किए गए हैं। रांची में जल सहियाओं का आक्रोश। Jharkhand में जल सहियाओं का आक्रोश थमने का नाम नहीं ले रहा है। राज्य जल सहिया कर्मचारी संघ के बैनर तले बड़ी संख्या में सहियाओं ने राजभवन मार्च निकाली और राज्य सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया है। अपने पांच सूत्री मांगों को लेकर पूरे राज्य से हजारों की संख्या में आई जल सहिया मोराबादी मैदान में जुटी है और यहां से राजभवन के समीप तक रैली निकाली। राजभवन के समीप पहुंचते ही ये रैली धरना और सभा में तब्दील हो गई। प्रदर्शन कर रही जल सहियाओं का कहना है कि न्यूनतम लागू मानदेय एक हजार को बढ़ाने के बजाय उसे घटाते हुए प्रोत्साहन राशि में तब्दील कर दिया गया और यह भी प्रोत्साहन राशि जल सहिया को नहीं मिल पा रहा है। हमारी मांगे है कि मानदेय की राशि को एक हजार से बढ़ाकर अठारह हजार की जाए। साथ ही आंदोलन कर रही जल सहियाओं ने जमीनी स्तर पर काम करने के लिए ड्रेस, मोबाइल और टैब उपलब्ध कराने की भी मांग की है। पुस्तक पोशाक छात्रवृत्ति योजना समय पर पूरा करे। मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने सोमवार को निःशुल्क पाठ्य पुस्तक पोशाक वितरण, मुख्यमंत्री विशेष छात्रवृत्ति योजना एवं साइकिल वितरण योजना की समीक्षा करते हुए अधिकारियों को निर्देश दिया है कि कक्षा एक से बारह तक के विद्यार्थियों को ससमय पाठ्य पुस्तक उपलब्ध करवाए। मुख्यमंत्री के समक्ष अधिकारियों ने जानकारी दी है कि वर्ष 2024-25 में कक्षा एक से बारह तक के विद्यार्थियों को पाठ्य पुस्तक आपूर्ति एवं वितरण का कार्य जारी है। निर्धारित समय सीमा के अंतर्गत सभी विद्यार्थियों को पाठ्य पुस्तक अनिवार्य रूप से उपलब्ध कराए। Cm champai Soren ने अधिकारियों को निर्देश दिया है कि पोशाक वितरण कार्य में तेजी लाते हुए शत प्रतिशत लक्ष्य को प्राप्त करें। मुख्यमंत्री विशेष छात्रवृत्ति योजना के तहत कक्षा एक से बारह तक के विद्यार्थियों को वर्ष 2023-24 एवं 2024-25 की छात्रवृत्ति राशि अनिवार्य रूप से उनके बैंक खातों में डीबीटी कर दी जाए।
उत्कृष्ट और आदर्श विद्यालय में शिक्षकों की होगी प्रतिनियुक्ति। Jharkhand में संचालित 80 मुख्यमंत्री उत्कृष्ट विद्यालयों और 325 प्रखंड स्तरीय आदर्श विद्यालयों में शिक्षकों की कमी को दूर करने के लिए अनुभवी व दक्ष शिक्षकों की प्रतिनियुक्ति और पदस्थापना की जाएगी। इसके लिए शिक्षकों से 25 जून से आवेदन लिए जाएंगे। शिक्षक ई विद्यावाहिनी पोर्टल पर 30 जून तक आवेदन कर सकेंगे। प्राथमिकता के आधार पर तीन सीएम उत्कृष्ट विद्यालय और पाँच आदर्श विद्यालयों के लिए आवेदन कर सकेंगे। सीट की उपलब्धता के आधार पर उनकी प्रतिनियुक्ति व पदस्थापना की जाएगी। इसके लिए स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने निर्देश जारी कर दिया है। Jharkhand में 2500 करोड़ की लागत से बनेंगे नए शैक्षणिक संस्थान। आने वाले समय में राज्य के अंदर शैक्षणिक संस्थानों में बड़े पैमाने पर सुधार होंगे। उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग की ओर से प्रखंडों, छोटे शहरों और जिलों में डिग्री कॉलेज, पॉलिटेक्निक कॉलेज और नए विश्वविद्यालय परिसर बनाने और जीर्णोद्धार की तैयारी की गई है। बच्चों के अंदर विज्ञान के क्षेत्र की नई नई जानकारी देने के लिए साइंस सेंटर बनाने की भी योजना है। पूरी योजना 2500 करोड़ रुपए से अधिक की है। सभी शैक्षणिक संस्थानों का निर्माण भवन निर्माण विभाग द्वारा कराया जाएगा। बीते दिनों समीक्षा बैठक में मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने कहा था कि नए डिग्री कॉलेज के साथ विभिन्न शैक्षणिक संस्थानों में कई भवनों के निर्माण कार्य में तेजी लाए।